चिन्मय।
तो चिन्मय, आप भी देखते हैं कि क्या चल रहा है, प्रधानमंत्री कैसे हैं हमारे narender modi को जानते हैं?
हाँ जी।
कैसे हैं प्रधानमंत्री वो?
अच्छे हैं।
अच्छे हैं?
हाँ जी।
अच्छा, क्यों लगते हैं आपको अच्छे?
देश की सेवा करते हैं।
सेवा करते हैं?
हाँ जी।
किसने बताया आपको?
पापा ने।
पापा ने बताया?
हाँ जी।
भाई हम तो मोदी फैन है, सीधी सी बात।
क्या बताया? ये आपका बेटा है?
मेरा बेटा है।
तो बेटे को भी अभी से मोदी में कर दिया?
हाँ हाँ बिल्कुल मोदी में, बिल्कुल कट्टर मोदी भक्त। मोदी, मोदी के बाद योगी, मोदी के बाद योगी।
कट्टर मोदी। मोदी के बाद योगी। ऐसा क्यों लगता है आपको मोदी?
अच्छा है, हर एक चीज़ अच्छी है।
क्या अच्छा है? हाँ, वही
मैं तो देखो ही चंडीगढ़ शहर रहता हूँ, मेरे लिए तो बीजेपी गवर्नमेंट बहुत अच्छी है।
बहुत अच्छी है।
ऐसी हाँ बहुत अच्छी है।
काहे में महंगाई, बेरोजगारी।
नहीं वो वो मुद्दा नहीं है जी, जो बड़े मुद्दे हैं देश के वो हल है, ठीक है जी।
अच्छा, क्या है दो तीन थोड़ा बता दीजिए क्या।
हाँ दो तीन तीन सौ सत्तर हटवा दी, और क्या चाहिए।
अच्छा,
तीन तलाक का मुद्दा है, बहुत मुद्दे हैं, बड़े मुद्दे, छोटे मुद्दे तो जो चलते आ रहे हैं वो चलते ही रहेंगे।
अच्छा, आपका तो सीधा हाईकमान पे टारगेट है।
हाई कमान का टारगेट है, छोटे मुद्दे वाली बात ही नहीं है।
अच्छा,
मोदी के साथ कंपेयर नहीं कर सकते किसी को भी।
तो Rahul Gandhi जो पैदल पैदल घूम रहे हैं
ना ना ना, वो वो छोड़ो पर वो घूमता रहेगा बेचारा, वो तो छोड़ो ना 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 मोदी मोदी से, मोदी मोदी के बाद
तो नहीं बने प्रधानमंत्री। अरे मैडम, आपका आपका क्या नाम है?
हाँ जी, मोदी है जी, मोदी।
योगी,
हाँ,
मोदी है जी।
मोदी के बाद योगी,
मैं तो आपका नाम पूछ रहा था, मोदी।
मेरा नाम पूजा।
अच्छा, एक ही परिवार है पूरा, मोदी का रट्टा लगा रहे।
एक ही परिवार है जी, पूरी मोदी मोदी भक्त है जी हम तो, सीधी सी बात।
अच्छा, आप देखिए घर चलाती होंगी, सिलेंडर का रेट आज से अगर तीन चार पाँच साल पहले देखें तो कांग्रेस पार्टी कहती है पाँच सौ रुपये से कम का था और आज वो बारह सौ रुपये का है। बेरोजगारी है, महंगाई है, तो क्या लगता है आपको?
सर महंग महंगाई तो बढ़ेगी बढ़ेगी, महंगाई कौन रोक रहा है, कौन सी गवर्नमेंट रोक रही है?
महंगाई तो बढ़ती जा रही है, कांग्रेस आएगी तो भी बढ़ेगी, भाजपा आएगी तो भी बढ़ेगी।
कोई कोई वो थोड़ी है ना
कोई असर नहीं इसका?
इसका कोई असर नहीं होता किसी भी चीज़ से।
ना ना, इससे कोई से कोई असर नहीं है।
सरकार मोदी की ही आएगी आगे।
मोदी की आएगी?
आएगी।
चलो जी
महिलाएं सुरक्षित नजर आती हैं, आप फील करती हैं सरकार में?
हाँ ठीक है, अच्छा है, बढ़िया है।
सर, हम तो चंडीगढ़ शहर रहते हैं, वो तो वैसे ही बहुत सेफ है, पूरे इंडिया में सेफ सिटी है।
हाँ,
उसके बाद तो बीजेपी गवर्नमेंट है, कंपेयर ही नहीं कर सकते।
ये बच्चे की उम्र कितनी है और ये छोटे वाले की?
इसकी नौ साल तीन।
ये भी बोल देता होगा मोदी।
हाँ बोल देता है। <laughs> मिन, मीनू मीठे बोलते हर हर मोदी बोल
क्या नाम है?
सीता।
दे।
क्या नाम बेटा?
सीता।
अच्छा, ये इन्होंने आपको भी सिखाया मोदी बोलना है? ये देखिए छोटा बच्चा भी हंस रहा है, पूरा परिवार मोदी का भगत बन के घूम रहे हैं। क्या नाम भाई साहब?
रोशन।
तो आपको क्या लगता है कि जो मोदी जी की सरकार रही, कैसी रही ये सरकार?
सरकार ठीक है बट जो नीचे है नेता लोग वो अपना काम ढंग से नहीं कर रहे।
तो क्या लगता है फिर 2024 में जो प्रधानमंत्री का चेहरा रहे वो कौन सूटेबल लगता है देश के लिए कि हाँ, या तो narender modi तीसरी बार, नहीं तो ये नया चेहरा नजर आता है।
देखो प्रधानमंत्री के तौर पे तो मोदी ठीक है।
मोदी ठीक है,
ठीक जी। और बाकी नीचे जो नेता लोग हैं वो अगर अपना काम सही से करे तो मोदी जी का नाम एक्चुअल पूरा जो साफ सुथरा है वो रहेगा रहेगा।
खत्म हो गया कश्मीर का मुद्दा।
ठीक है।
वही है बस अपना जो है
कह रहे इतनी महंगाई बेरोजगारी है लोगों को धर्म के नाम पर लड़ाते हैं। Rahul Gandhi इतना सब कुछ कह रहे हैं।
लड़ाई जो है मोदी जी नहीं करवाए ये नीचे जो नेता लोग हैं ये अपनी जो है अपनी आग लगाने के लिए दूसरे को लड़ा रहे हैं।
अच्छा।
ये अपना अच्छा दिखाने के लिए अब जैसे हमारे इधर हम सोनिया बिहार से हैं सोनिया बिहार के अंदर आम आदमी पार्टी का ही अच्छा काम रहा है इस टाइम तो बीजेपी आई है इस टाइम तो मैं देख रहा हूँ बीजेपी वाले काम नहीं कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
तो लोकल में मेरा कहने का मतलब है लोकल के अंदर जो है आप भी ठीक रहे। आम आदमी हाँ मैं ये कहूँगा कि लोकल में जो है या तो आप कांग्रेस की सरकार रखें या आप आपकी सरकार रखें वो आपका काम अच्छा करेंगे।
ऊपर मोदी नीचे कोई और।
लोकल के अंदर आपका काम जो है जो भी है अच्छा काम, काम करेंगे। और ऊपर हाई लेवल पे मोदी को ही रखना चाहिए क्योंकि वही वही संभाल पाएंगी जनता को। और महंगाई के।
एक मिनट क्या नाम भाई साहब?
मेरा नाम विकास।
आपको क्या लगता है कैसी रही है सरकार? साढ़े आठ साल कैसे बीते देश में?
आधे तो कोरोना में बीत गए, बाकी जितना काम हुआ था वो अच्छा हुआ है। और कोरोना में जितना भी मैनेजमेंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट की साइड से हुआ है वो अच्छा हुआ है। बाकी स्टेट लेवल पे तो सी ये हुआ है कि मुझे दवाई नहीं मिली है, ये हो गया वो हो गया, इंतजाम पहले से उनके थे नहीं और आने वाले टाइम पे भी नहीं होंगे क्योंकि फ्री में बढ़ रहा है पैसे तो बचता नहीं शायद मेरे हिसाब से।
इतनी महंगाई इतनी बेरोजगारी Rahul Gandhi कहते हैं सब कुछ तो है उसके बाद भी सरकार कह रहे हैं आप सही रही।
महंगाई तो यार हर साल बढ़ती है, कुछ ना कुछ तो बढ़ेगा। और खाली इंडिया के हिसाब से महंगाई थोड़ी बढ़ती है, जो बाहर से इंपोर्ट चीज़ें होती हैं, पेट्रोल बाहर से आता है, महंगा आएगा तो वो तो महंगा होगा ही। आप चाह रहे हो कि आप सब्सिडी देते रहो तो किस किस चीज़ पर सब्सिडी देते रहोगे? सब्सिडी देती रही तो देश का विकास तो होना नहीं है। पहले सब्सिडी दिया जाता था, पैसा बचना नहीं, ग्रोथ होनी नहीं। जब सब्सिडी ख़त्म करोगे पैसा बचेगा, ग्रोथ तभी तो होगी ना। आप बाहर से कहीं से लोन लेते हो वो भी तो चुकाना होता है। आप पर व्यक्ति पे कितना कर्ज है देश का वो भी तो देखो, तो वो तो आपको देखना पड़ेगा। पहले भी महंगाई थी, आगे भी बढ़नी है, ऐसे इनकम भी बढ़ी है, हो सकता है इनकम थोड़ी कम बढ़ी हो।
Rahul Gandhi की Bharat jodo Yatra के क्या असर है क्या फर्क पड़ा है इस यात्रा से जनता पर देश की?
देख देख के बस मज़ा आ गया है और बस मज़ा आया है।
मजा आ गया।
और देश को वो तो सिर्फ इंडिया घूम रहे हैं, बाकी देश तो पहले से जुड़ा हुआ था, टूटा कब था हमें तो ये पता भी नहीं चला। और आगे आगे उनके हिसाब से लगता है जुड़ना है तो जोड़ देखते हैं कैसे जोड़ते हैं। वैसे तो पहले से जुड़ा है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, वो सिर्फ घूम रहे हैं, मज़े ले रहे हैं। बहुत टाइम से कांग्रेस को जो पार्टी ख़राब कर दी है, शायद मज़े आप पूरे देश में घूम के मज़े ले रहे हैं उस चीज़ के। आगे कुछ होना नहीं है वैसे तो, जैसी थी सरकार वैसी रहनी है। कांग्रेस पाँच साल भी अभी वेट करना है उन्हें, क्योंकि मोदी ही आना है पाँच साल भी, बिल्कुल आना है।
मोदी ही आना है। भगत हो रहे हैं मोदी के तो।
मगध नहीं हो रहे सर, आप सुनना, भगत नहीं है, अंधविश्वास वाली बात नहीं है। बात यह है कि जो देश के बड़े मुद्दे थे ना वो ख़त्म हो चुके हैं। रोजी रोटी से तो हम पिछहत्तर साल से लड़ ही रहे हैं कि रोटी नहीं मिल रही है, खाना नहीं मिल रहा, ये सुविधा नहीं मिल रही। गवर्नमेंट आपके पास आके प्लेट में खाना परोस के आपके मुंह में नहीं डालेगी ना, काम तो आपको करना पड़ेगा। अर्निंग करनी है तभी एक्सपेंस होंगे, तो पहले अर्निंग खुद करो। गवर्नमेंट आपको सारा काम करके थोड़ी देगी। पढ़ाई लिखाई माँ बाप कराते हैं, खुद कमाते हो ना, माँ बाप थोड़ी कमवाते हैं आपसे। तो ऐसी गवर्नमेंट है, तो ये काम तो आपको खुद करना पड़ेगा।
चलिए धन्यवाद।